Hello guys, welcome to math with Azim. मैं अजीम आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। Integers स्टार्ट किया हुआ है, जैसा कि आपको पता है लास्ट वीडियो में Multiplication ऑफ integers हमने किया था। Integers का मल्टीप्लाई कैसे होता है वो हमने सीखा था, प्लस माइनस और माइनस माइनस यानी कि negative negative इंटीजर का Multiplication, negative positive इंटीजर का Multiplication. सो जो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, आज का जो टॉपिक है वो है properties of integers in properties of multiplication in integer. जैसे हमने लास्ट properties पढ़ी थी एडिशन के लिए, वैसे ही जो properties होने वाली है वो होने वाली है आज Multiplication के लिए। सो, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जल्दी से जल्दी, वीडियोस को लाइक कर लें और चैनल के जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलते रहे। सो, स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है, जैसे मैंने आपको बताया है, properties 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 of integer for multiplication, for multiplication, for multiplication, ठीक है ना। ये जो properties थी हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए भी पढ़ी थी, यही properties जो है हम अब Multiplication के लिए पढ़ने वाले हैं। properties के नाम आपको अच्छे से याद होंगे। पहली प्रॉपर्टी है Commutative प्रॉपर्टी, फिर है Associative प्रॉपर्टी और फिर है additive identity for multiplication. So पहली प्रॉपर्टी से हम स्टार्ट करते हैं। क्या था पहला? Commutative property. Commutative property, commutative property क्या होता है? Commutative प्रॉपर्टी जैसे कि हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन में पढ़ा था, Commutative प्रॉपर्टी मींस कि अगर जब दो दो integers है, मानने की बात है दो integers है और उसे हम ऐड कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता था कि अगर उसके हम ऑर्डर को चेंज कर देते थे तो उसके एडिशन पर कोई इफेक्ट नहीं आता था, कोई चेंजेस नहीं आते थे उसके एडिशन पर, यानी कि उसके रिजल्ट पर कोई चेंजेस नहीं आते थे, इवन अगर उसका हम ऑर्डर भी चेंज कर देते थे। तो सेम चीज जो है यहां पर Multiplication के लिए होने वाली है। कैसे, देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लेते हैं दो कोई भी इंटीजर हम ले लेते हैं, दो कोई भी इंटीजर ले लेते हैं, थ्री इंटू माइनस का सिक्स ले लेते हैं। भाई दो इंटीजर मैंने ये ले लिए, थ्री इंटू माइनस का सिक्स, सेम मैं ले लेता हूं माइनस का सिक्स इंटू थ्री, ठीक है ना, थ्री इंटू माइनस के सिक्स और राइट हैंड साइड पे ले लिया मैंने माइनस का सिक्स इंटू थ्री। तो ए बी को अगर मान के चले हम यहाँ पर, तो ए के प्लेस पे कौन है, थ्री है, बी के प्लेस पे कौन है, माइनस सिक्स है, ए के प्लेस पे कौन है, माइनस सिक्स है और बी के प्लेस पे कौन है, थ्री है। सो ऑर्डर चेंज हो गया। पहली बात हमें ये कंफर्म हो गई है कि जो हमारे जो ऑपरेशन हम कर रहे हैं दो integers के साथ, उनका जो है ऑर्डर चेंज हो गया है। पहले फर्स्ट फर्स्ट इक्वेशन में क्या है कि थ्री एक ऑर्डर पे है और सेकंड इक्वेशन में क्या है कि जहां पर थ्री है वहां पर सिक्स है। तो अभी ये देखते हैं कि इनका Multiplication करने पर जो रिजल्ट आने वाला है, जो आंसर आने वाला है, उसके आंसर पर कोई फर्क आने वाला है या नहीं, पहले ये बात हम देख लेते हैं। सो, जैसे लास्ट पार्ट में मैंने आपको बताया था कैसे कि Multiplication कैसे करना है कि भाई ये positive इंटीजर है, ये negative इंटीजर है। So six three are eighteen कि पहले तो आप दोनों number को होल number मान करके उनका आंसर निकाल लें। So six three are eighteen और plus minus minus, so plus minus minus, so minus का एटीन यहाँ पर आंसर आ गया। नेक्स्ट जो राइट हैंड पे है उसे देख लेते हैं कि six three are eighteen, six three are eighteen answer आ गया। दोनों को मैंने होल number माना, दोनों का मल्टीप्लाई कर लिया तो आंसर आ गया माइनस का एटीन, ओनली एटीन। अब माइनस का या प्लस का, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि माइनस सिक्स और plus three, so minus plus minus, तो आंसर आएगा माइनस का eighteen. So right hand left hand side पे जो आंसर आया वो भी माइनस एटीन आया, राइट हैंड साइड पे जो आंसर आया वो भी माइनस एटीन आया। सो, क्या मतलब हुआ कि जब हमने दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करा, दो दो integers को मैंने मल्टीप्लाई करा और उनका ऑर्डर भी मैंने चेंज कर दिया, तो उनका जो आंसर आया, आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं हुआ ऑर्डर चेंज करने का। तो इसी चीज को हम कह देते हैं Commutative प्रॉपर्टी इन Multiplication. मतलब कि अगर दो इंटीजर को मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं और उनका ऑर्डर भी मैं चेंज कर दे रहा हूं और उनके आंसर पे भी कोई इफेक्ट नहीं आ रहा है, तो इसी चीज को कहते हैं Commutative प्रॉपर्टी इन Multiplication. ठीक है, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? किन्हीं भी दो integers का ऑर्डर चेंज कर देंगे मल्टीप्लाई करते हुए तो उनके Multiplication पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, उनके आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो इन जनरल अगर मैं इसे लिखना चाहूं तो क्या लिख सकता हूं, A into B will be equal to B into A. ये इसका एक सही स्टेटमेंट हो जाना है। कैसे कि A into B बराबर किसके हो जाएगा, B into A, मतलब कि अगर ऑर्डर हम चेंज कर देंगे तो दोनों के आंसर सेम होने वाले हैं। ठीक है ना, this is commutative property. चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या पढ़ाई थी, Associative. सेकंड क्या पढ़ाई थी हमने, जब हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन करना सीख रहे थे integers का, उसमें सेकंड प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी थी associative property. So second property क्या हो जाएगी, Associative associative property.
Associative प्रॉपर्टी क्या होता था Associative प्रॉपर्टी में? जैसे कि आपको याद होगा कि उसमें क्या है कि हम ग्रुपिंग करते थे, हम लेफ्ट हैंड साइड के दो नंबर्स को एक, एक बार लेते थे और राइट हैंड साइड के दो नंबर्स को एक बार लेते थे और उनके आंसर पर कोई इफेक्ट नहीं आता था। वही चीज यहां पर है, समझते हैं। Minus three into minus two into minus four, ठीक है, किसके बराबर? Six into minus three into sorry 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 minus three into minus two into minus four, ठीक है ना। number चेंज नहीं होने चाहिए, नंबर्स चेंज नहीं होने चाहिए। आपका ऑर्डर चेंज हो सकता है, आपकी ग्रुपिंग चेंज हो सकती है, बट आपके नंबर्स नहीं चेंज होंगे। अगर नंबर्स चेंज हो जाएंगे तो आंसर ही चेंज हो जाएगा ना, ठीक है ना। चलिए देख लेते हैं। So minus three minus three into minus two minus four कितना? Four two jar eight, four two jar eight, but कैसा? Minus minus plus, so plus eight, ठीक है। Next three two jar six, three two jar six, minus minus plus, so plus six into minus four, minus three into eight किसके बराबर हो जाएगा? सिक्स इंटू माइनस फोर के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। So eight three jar twenty four, eight three jar twenty four, minus plus minus, so minus twenty four किसके बराबर हो जाएगा? Six four jar twenty four, six four jar twenty four, plus minus minus, so minus twenty four, ठीक है स्टूडेंट। I hope आपको जो दोनों एग्जाम्पल मैंने बताए वो समझ में आए होंगे। Associative प्रॉपर्टी का मतलब समझ में आया होगा। क्या समझ में आया होगा कि आप अगर ग्रुपिंग दोनों का चेंज कर देंगे, फर्स्ट इक्वेशन में दोनों number एंड के ले लिए हैं, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में मैंने दोनों number फर्स्ट वाले ले लिए हैं, बट उनका आंसर जो रहा है अनइफेक्टेड, कोई इफेक्ट नहीं आया है। तो इसी चीज का मतलब होता है associative property for multiplication. Addition के लिए मैं पढ़ा चुका हूं, आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाएं इंटीजर के, वो वीडियो देख लें, तो आपको पता लग जाएगा कि Associative प्रॉपर्टी फॉर एडिशन क्या होती है, ठीक है ना। Associative प्रॉपर्टी फॉर एडिशन क्या होती है और Associative प्रॉपर्टी ऑफ Multiplication मैं इस पार्ट में पढ़ा ही रहा हूं आपको, ठीक है ना। और मैं इस उस जो वीडियो का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, तो आपको ज्यादा डिफिकल्टी फेस नहीं करनी पड़ेगी फाइंड करने के लिए। आप सीधा उस लिंक पर जाएं और आप सीधा उस वीडियो पर पहुंच जाएंगे जिसमें मैंने properties फॉर एडिशन पढ़ाया है, ठीक है। चलिए थर्ड की तरफ बढ़ते हैं, थर्ड की तरफ बढ़ते हैं।
क्या है? एडिटिव आइडेंटिटी या मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। एडिटिव आइडेंटिटी तो फॉर एडिशन होगा ना, यहाँ पे होगा मल multiplicative multiplicative identity, multiplicative identity. चलिए देखते हैं क्या होता है। Let suppose minus five into one कर देता हूं मैं, माइनस फाइव इंटू वन कर देता हूं, तो आंसर क्या आने वाला है आप सबको पता है। आंसर क्या आने वाला है? Five one five, so minus five will be answer for that. कि minus five into one is minus five. Next लिख लेते हैं कि six into one plus six, six one six plus six. Next लिख लेते हैं minus nine into one will be minus nine, minus nine into one will be minus nine. So आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे मैं वन इंटू करता जा रहा हूं तो आंसर मेरा कोई इफेक्ट नहीं है, आंसर अनइफेक्टेड है, कोई फर्क नहीं है आंसर पर। जब मैं वन इंटू करता जा रहा हूं किसी number पे, माइनस फाइव इंटू वन करा so minus five, six into one करा तो six, minus nine into one करा सो माइनस नाइन। तो मैंने एक ऐसा number इंटू कर दिया है एक number में जिससे कि जो number है वही उसका आंसर आ जा रहा है। तो इसी चीज को हम कह देते हैं multiplicative identity. These three these three one are these three one are known as multiplicative identity. Multiplicative identity, ये वन की बात कर रहा हूं बस, खाली खाली इन वन की बात कर रहा हूं। तो ये क्या हो जाएंगे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मतलब कि किसी भी number में अगर मैं वन से इंटू कर देता हूं तो उसका आंसर वही आ जाएगा जिस जिस number पे वन से इंटू हो रहा है। जैसे माइनस फाइव में वन से इंटू करा तो माइनस फाइव ही आंसर आ गया, सिक्स में वन से इंटू करा तो सिक्स ही आ गया, माइनस नाइन में वन से इंटू करा तो माइनस नाइन ही आ गया। तो ये जो वन है, ये वन जो है ये हो जाएगा मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। और एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि अगर कि अगर माइनस फाइव में मैं प्लस जीरो कर दूंगा, माइनस फाइव में अगर प्लस जीरो कर दूंगा तो आंसर क्या आएगा, माइनस फाइव ही आएगा, क्योंकि जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है ना, माइनस फाइव ही आएगा। तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या होगा, जीरो होगा। देखिए आंसर कैसे देना है आपको Exam में, ये मल्टीप्लिकेटिव जो मल्टी चॉइस वो होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, उसमें क्या होता है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होता है, तो आप वन वन आंसर होना चाहिए आपका। आपका एडिटिव आइडेंटिटी अगर पूछ ले आपके आपसे तो उसका आंसर जीरो होना चाहिए, ठीक है ना। तो <clears throat> मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आइडेंटिटी is one, ठीक है। चलिए नोट डाउन कर ले कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होता है वन, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होता है वन, और एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है बताइए जल्दी से। एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी होता है जीरो, ठीक है ना। एडिटिव आइडेंटिटी आइडेंटिटी होता है जीरो और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है वन, ठीक है। चलिए next next last last property that is four, distributive property, most important property, बहुत आगे तक यूज होने वाली है आपके लिए। मतलब आप देखेंगे कि क्लास ट्वेल्थ तक भी ये प्रॉपर्टी आपकी आपके साथ चलती रहेगी। Distributive, distributive बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब आप थ्री स्टार भी देंगे इस प्रॉपर्टी को तो वो भी कम है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए पहले समझ लेते हैं होता क्या है, पहले समझ लेते हैं होता क्या है। Minus two into twelve plus two, मान लीजिए कोई एक इक्वेशन लिखा हुआ है आपके सामने, minus two into twelve plus two, दो तरीके से हो गए हो जाएगी ये। अगर मैं इसे सॉल्व करना चाहूं तो दो तरीके से हो जाएगा। मैं राइट हैंड साइड पे लिख लेता हूं, दोनों तरीके से आपको बता देता हूं। ट्वेल्व प्लस टू, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड को मैं distributive प्रॉपर्टी से करूंगा और जो राइट हैंड साइड को है मैं सिंपल तरीके से करूंगा, ठीक है। या मैं उल्टा कर देता हूं, लेफ्ट हैंड साइड को मैं सिंपल तरीके से करूंगा और राइट हैंड साइड को मैं distributive प्रॉपर्टी से करूंगा। चलिए माइनस टू, पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, सबको पता है। Twelve plus two is fourteen, minus two into fourteen, ठीक है। अब राइट हैंड साइड पे चलते हैं, क्या है, कि minus two plus twelve plus two. देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी नाम से ही पता चल रहा है कि हमें नंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है। नाम से ही हमें पता चल रहा है कि नंबर्स को हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है। कैसे करना है कि देखिए जो टू जो Multiplication में दिया हुआ है, ट्वेल्व प्लस टू के साथ जो टू Multiplication में दिया हुआ है, तो ये माइनस का टू ट्वेल्व से भी मल्टीप्लाई होगा और माइनस का टू जो है टू से भी मल्टीप्लाई होगा। चलिए सो पहले माइनस टू इंटू ट्वेल्व लिख लेते हैं, माइनस टू इंटू ट्वेल्व, ठीक है ना। मैंने क्या बोला, distributive, यानी कि नंबर्स जो हमारे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, बट जाएंगे। So minus two into twelve plus two था, तो माइनस टू पहले ट्वेल्व से इंटू होगा, so minus two into twelve, ठीक है। Then plus, क्योंकि प्लस का साइन है, ठीक है ना, then plus, plus का साइन है। अब जो माइनस टू है टू से इंटू होगा, माइनस टू इंटू टू, ठीक है ना, माइनस टू इंटू टू, बात क्लियर है, माइनस टू इंटू टू हो जाएगा। चलिए चलते हैं आगे। ये क्या हो जाएगा, ट्वेल्व इंटू टू कितना होता है, फोर्टीन इंटू टू कितना होता है, ट्वेंटी एट। सो आंसर आ गया twenty eight, plus minus minus, plus minus minus, fourteen into two is twenty eight, minus plus minus, तो माइनस का ट्वेंटी एट आंसर यहां पर आ गया, माइनस ट्वेंटी एट यहां पर आंसर आ गया, ठीक है। Twelve into two, twelve into two is twenty four, twelve into two is twenty four, minus plus minus twenty four, minus twenty four, then plus plus और two two are four, minus plus minus, minus का फोर। क्लियर है? क्या हुआ कि twelve into two is twenty four, minus plus minus, minus का ट्वेंटी फोर, then plus और two into two four, minus plus minus, तो माइनस का फोर। चलिए ये तो माइनस ट्वेंटी एट आ, आ चुका है, इसे तो फिर से मैं माइनस ट्वेंटी एट ही लिख लेता हूं। यहाँ इधर क्या हो जाएगा, minus twenty four, minus twenty four और plus minus plus minus minus four, plus minus minus four और माइनस ट्वेंटी फोर तो ऐसे ही था। आगे चलते हैं, माइनस माइनस प्लस। देखिए properties जो मैंने आपको प्लस माइनस वाले रूल पढ़ाए थे पहले एडिशन और मल्टी सब्ट्रैक्शन के लिए, इसलिए पढ़ाए थे क्योंकि देखो उसका यूज हो रहा है। अब क्या होगा कि minus minus plus, minus minus plus होता है, so twenty four plus four is twenty eight, Twenty four plus four is twenty eight और माइनस माइनस प्लस होता है, प्लस करके ट्वेंटी एट आ गया आंसर, बट साइन कैसा, माइनस का, ठीक है ना। याद आ रहा है, याद आ रहा है कि जो प्लस माइनस वाले रूल मैंने एडिशन और सब्ट्रैक्शन के लिए पढ़ाए थे वही तो यूज हुआ है यहाँ पर कि माइनस माइनस हो गया प्लस मेरा twenty four plus four twenty eight हो गया, बट माइनस माइनस दोनों साइन माइनस के हैं, सो आंसर के साथ कैसा आंसर साइन आ गया, माइनस का आ गया, सो माइनस का twenty eight, so twenty eight is left side hand side और बराबर राइट हैंड साइड में भी ट्वेंटी एट है। तो मैंने ये आपको दिखाया कि distributive प्रॉपर्टी होती क्या है। आपको क्या करना होता है कि जो भी number आपको Multiplication के साथ दिया होता है आपको वो number उन सारे number के साथ बांट देना होता है जो number के साथ हमें ब्रैकेट में दिए होते हैं, ठीक है। ये सिंपल तरीका था कि हमने <clears throat> bracket में पहले सॉल्व कर लिया कि ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन हो गया, fourteen into two twenty eight हो गया, आंसर आ गया twenty eight. But distributive property के साथ ऐसे होगा कि आपको एक number सारे number के साथ बांटने पड़ेंगे, वन बाय वन सारे number के साथ डिस्ट्रीब्यूट करने पड़ेंगे, तब आपका आंसर आएगा। चार प्रॉपर्टी पढ़ी हमने, कौन कौन सी? Same as commutative property, associative property, additive sorry multiplicative identity और distributive प्रॉपर्टी। ये चार प्रॉपर्टी आज हमने Multiplication के लिए पढ़ी। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था एडिटिव आइडेंटिटी, Associative प्रॉपर्टी और Commutative प्रॉपर्टी। वो जो properties थी वो थी आपकी एडिशन के लिए। अच्छा, एक चीज और रह गई है इसमें Multiplication में, एक चीज और रह गई है, एक चीज क्या रह गई है, देखिए जब negative number होते हैं आपके, negative इंटीजर होते हैं, number ऑफ negative इंटीजर आपके जब मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं, number ऑफ negative इंटीजर आपके मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं। चलो एग्जांपल के तौर पे मैं ले लेता हूं minus one minus one into minus one ले लिया। अभी यहाँ पे दो इंटीजर है, minus one into minus one, दो इंटीजर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इसका साइन क्या आने वाला है पहले मुझे ये बता दो आप जल्दी से। साइन क्या आने वाला है कि one into one is one, minus minus plus, तो इसके लिए इसके लिए प्लस साइन आया, इसके लिए जो आया पहले वाले एग्जाम्पल के लिए प्लस साइन आया। सेकंड लिख लो, क्या होगा, minus one into minus one into minus one. अब यहां पर माइनस वन कितने टाइम्स है, थ्री टाइम्स है, तो इसके लिए क्या आंसर आएगा, साइन साइन पूछ रहा हूं मैं बस, आंसर का जो साइन आएगा वो क्या आएगा वो पूछ रहा हूं मैं बस आपसे अभी, और कुछ नहीं पूछ रहा हूं। So minus one minus one one minus one, यहाँ पे माइनस वन माइनस वन दो बार था, यहाँ पे minus one minus one minus minus one जो है तीन बार है। So minus minus plus minus minus plus और प्लस माइनस माइनस, तो आंसर क्या जो साइन आ गया वो आ गया negative साइन। आगे बढ़ते हैं, minus one into minus one into minus one into minus one, Minus one minus one minus one minus one, so चार बार मैंने माइनस वन को मल्टीप्लाई करा है। So minus minus plus, minus minus plus, plus minus minus, plus minus minus और माइनस माइनस अगेन प्लस। समझ पा रहे हो आप साइन कैसे आ रहे हैं? देखिए पहले इन दो से क्या आया, प्लस बना मेरा, इन दो से प्लस बना, फिर एक number और ले लिया मैंने, इन दो से तो प्लस बन गया था, अब यहाँ पे एक माइनस है तो plus minus is minus, plus minus is minus, फिर एक number और आ गया एडिशन में, सो क्या आ गया कि माइनस और यहाँ पे minus, so minus minus again plus, तो फाइनल आंसर आया मेरा प्लस में, तो मेरा प्लस का साइन बन गया यहाँ पर। एक एग्जांपल और ले लेते हैं कि minus one into minus one into minus one into minus one into minus one, कितने times? Five times. Minus one into minus one into minus one into minus one into minus one, five times मैंने माइनस वन को क्या करा है, मल्टीप्लाई करा है। साइन कैसे आएगा बताइए, साइन कैसा आएगा? ऊपर के पैटर्न को आप ऑब्जर्व करें और बताइए साइन कैसा आएगा। वेरी गुड, माइनस का साइन आएगा, बहुत बढ़िया, माइनस का साइन आएगा। क्यों माइनस का साइन आएगा? देखिए ना कि पहले इन दो से क्या बना मुझे, प्लस बना, इन दो से प्लस बना, फिर प्लस माइनस माइनस बना, फिर माइनस माइनस प्लस बना, अगेन प्लस माइनस माइनस बना, तो फाइनल आंसर जो आया मेरा वो आया माइनस का साइन। तो एक बात आपने ऑब्जर्व करी क्या, एक बात आपने ऑब्जर्व करी कि अगर negative integers को मैं इंटू कर रहा हूं, मानने की बात है, negative इंटीजर को मैं अगर इंटू कर रहा हूं और negative इंटीजर को करते करते इंटू करते करते अगर मेरे जो इंटू करे हैं मैंने negative इंटीजर जो मैंने इंटू करे हैं, अगर वो इवन number है, लाइक like अगर मैंने माइनस वन को एट टाइम्स मल्टीप्लाई करा है, इवन है, eight is even, so minus one को अगर मैंने एट टाइम्स क्या करा है, मल्टीप्लाई करा है, सो आंसर कैसे आने वाला है, आंसर आएगा प्लस में। जैसे four is even, four is even, so one two three four, मैंने माइनस वन को चार बार मल्टीप्लाई करा है, फाइनल आंसर कैसा आया, प्लस का आया। सो, अगर मेरा माइनस का जो इंटीजर है अगर इवन number में क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, इवन number के ऑर्डर में मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि माइनस जो negative इंटीजर है मेरा eight times, ten times, six times, four times, twelve times, इतने टाइम्स क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आंसर मेरा हमेशा आएगा positive, आंसर हमेशा आएगा positive. और बिल्कुल उसी के उल्टा अगर हम देखें कि अगर negative इंटीजर मेरा जो है ऑड number के ऑर्डर में, ऑड number के ऑर्डर में मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि इंटीजर जो है मेरा negative इंटीजर जो है अगर three times, five times, seven times, इतने टाइम्स अगर मल्टीप्लाई हो रहा है तो आंसर हमेशा आने वाला है negative. जैसे कि हमने यहाँ पे देखा कि जैसे माइनस का इंटीजर था मेरा, negative इंटीजर था यानी कि माइनस वन था, कितने टाइम्स इंटू हुआ है, थ्री टाइम्स इंटू हुआ है, यानी कि ऑड ऑर्डर में इंटू हुआ है, सो आंसर आया माइनस का। माइनस वन था, ऑड ऑर्डर में इंटू हुआ है, ऑड ऑर्डर में मतलब कि फाइव टाइम्स वो इंटू हुआ है, तो आंसर आया क्या आया, negative.
ठीक है ना। तो एक जनरल जो स्टेटमेंट इसके लिए बन सकती है वो क्या बन सकती है, आप इसे पहले नोट डाउन कर लें, इस पैटर्न इस पैटर्न को आप नोट डाउन कर लें और आप देखेंगे फर्क देखेंगे अभी। चलिए, तो इसके लिए एक जनरल स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी, ये स्टेटमेंट लिख लीजिए आप जल्दी से, ये स्टेटमेंट आप लिख लीजिए जल्दी से, बहुत ही काम की स्टेटमेंट है। क्या लिखा हुआ है, if the negative number multiplied in even order then the answer will become as a positive and if the negative number multiplied in odd order then the answer will become as negative. लिख लीजिए जल्दी से, बहुत ज्यादा काम की है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपसे पूछता हूं कि अगर मैंने माइनस टू को एट टाइम्स मल्टीप्लाई करा है, मैंने माइनस टू को एट टाइम्स अगर मल्टीप्लाई करा है तो आंसर कैसे आने वाला है? आंसर कुछ भी आए, मैं पूछ रहा हूं आपसे कि साइन क्या होगा, साइन क्या होगा, साइन आप बता दो बस, साइन क्या होगा? साइन होगा माइनस का नहीं होगा, प्लस का होगा। क्यों? क्योंकि माइनस टू को मैं इवन ऑर्डर में क्या कर रहा हूं, मल्टीप्लाई कर रहा हूं। और मैंने स्टेटमेंट आपको बताया है, क्या बताया है कि अगर माइनस का number इवन ऑर्डर में अगर आपका क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, तो आंसर हमेशा positive आएगा। मैंने आपका आंसर इन वैल्यू नहीं पूछा है, मैंने आपका आंसर एज अ positive और negative पूछा है। तो आपका आंसर होना चाहिए कि सर positive होगा, क्योंकि हमारा जो Multiplication हुआ है इवन ऑर्डर में हुआ है। ओके, और सेम हो जाएगा आपका negative के लिए। अगर negative number आपका ऑड ऑर्डर में अगर मल्टीप्लाई हो रहा है तो आपका आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा negative. ठीक है, तो I hope आपको ये सारी बातें समझ में आई होगी, जो properties आपको पढ़ाई गई है वो समझ में आई होगी। जो ये लास्ट का एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने पढ़ाया है कि positive और इंटीजर को मल्टीप्लाई अगर इवन और ऑड ऑर्डर में करेंगे तो आंसर कैसा आएगा, ये भी आपको समझ में आया होगा। इन केस आपका कोई भी डाउट है तो आपको मुझे आप जरूर मुझे बताएं, क्योंकि जब तक आप मुझे नहीं बताओगे तो मैं अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर पाऊंगा, मैं आपको अच्छा कंटेंट नहीं दे पाऊंगा। सो, जो भी आपका डाउट होता है आप वीडियो को देखा करें, पूरा देखा करें, आपका जो भी डाउट उससे रिलेटेड होता है आप मुझे बताया करें, ताकि उसको मैं जल्दी से जल्दी फिक्स करने की और सही करने की कोशिश किया करूं। ओके, सो आपका कोई भी डाउट हो आप मुझे जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट उसे भी उन्हें भी मिले और आपको भी मिले। ओके, और और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं, ताकि आपको टाइम टू टाइम integers के लिए और बहुत सारे टॉपिक आने वाले हैं अभी, उसके लिए सारे वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। ओके, सो आज को आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।